हेलो दोस्तो वेलकेम टो आकास एमकेब सॉल्विशन सीरीज केमस्ट्री आज हम डिस्कस करेंगे एमकेब 5 पार्ट 1 केमस्ट्री का इसे एमकेब का भी लिंक आपको निसे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा वहां से डाउनलोड करके खुद से भी सॉल्ड कर सकते हैं उसके बादम क्लोरीज ड्रोमीन और आयोडीन और एक और दिया था केल्सियम स्टैंसे ओर बेरियम ये तीन चीक दिति इसने कहा था कि इनमें जो साइड वाले एटाम होते हैं उनके एट्ट करके के एवरेज होता है वह बीच वाला एट्टरमिक वेट के एकवल होता है इसने कहा था कि जो side वाले item है उनकी electronic weight का average बीच वाले item का electronic weight होगा तो इसने ये ज्यादा के लिए valid नहीं हो सेगा कि उल इसने तीन example बताए थे तो यहां पर कौन-कौन सा एक तो यह correct हो रहा है यहां पर और डी वाला correct हो रहा है एस में तो एस में कौन से में आता है सबसे पहले group first और group second जैने बोलते है alkaline metal और alkaline earth metal बोलते है उन्हें यानकि इसमें NS1 होता है और उसमें NS2 होता है तो alkaline metal यहां भी second option correct होगा अपना अब जैने क्यूसर no.3 the correct order of ionic radii of the following species अपने को ionic radii का करम देखना है इन species में कि period में आवर्त सारने के period में left to right जाने पर क्या हो रहा है size decrease करता है और उपर से नीचे up to down आने पर size क्या हो रहा है increase करता है और ISO electronic atom में क्या होता है जितना ज़्यादा negative charge उतना ज़्यादा उसका size कि यह किसके लिए होता है only ISO electron के लिए valid होता है यहाँ पर तो यहाँ पर ISO electron कौन से होगे एक तो O2 minus में भी 10 हो रहा है minus 10 electron यानकि यह तो इन दोनों का करम तो सही हो गया O2 ref का अब देख लेते हैं यहाँ पर सब्सक्राइल आ रहा है ऐसी ऐसी कितने में आ रहा है 16 group में आता है ऐसी third period fourth period में आ रहा है 16 group में फिर 17 group में कौन साथ है बाखे के items आ रहे यानिकि abyss, bromine और iodine तीन हो गए अब left to right जाने पर क्या हो रहा है size decrease कर रहा है और up to down आने पर size increase कर रहा है यहाँ पर तो यहाँ पर सबसे बटा size किसका होना चाहिए i का क्यों क्यों होना चाहिए है यहाँ पर है आई में सबसे ज़्यादा एन सबसे ज़्यादा होगी यान कि period change हो रहा है तो number of n जादा तो उसका size ज्यादा कि उसमें जितने ज्यादा cost होना उसका size उतना ज्यादा होगा तो आप आई इन तीनों में compare करने पर i का size मान रहा है कि इधर से left to right आने पर size क्या हो रहा है decrease कर रहा है लेकिं ये teak compare में to i का size कम होता है लेकिन इसके compare में तो अभी भी जग़ाए यह ना क्यूंकि उपर से नीचे आने पर size increase भी तो करता है तो यान की i का इनमें सबसे ज़्यादा हो गया यहां पर लिख लेता है size i minus का i का ज़्यादा है तो minus का भी ज़्यादा होगा अब इसके बाद sc और br में देख रहे हैं हमें तो left to right जाने पर इनमें number of n तो same है लेकिं left to right जाने पर क्या होगा size decrease कर रहा है तो ac का size क्या होगा ज्यादा होगा और फिर उसके बाद में br का size minus ac minus two यहां पर कॉंट्व क्रेक्ट होगा है अपने पास में फिर o minus 2 और f minus क्योंकि i10ट्रोन पर जिसके पास जतना ज्यादा नेगेटिव उतना ज्यादा एफ यान क्योंतरा ज़्यादा उसका साइज होगा अब यहां पर देख रहे है और एफ दोनों ही क्या रहे हैं सेम पीरियाड में आ रहे हैं तो सेम होगे नमबर आप आई सो इलक्ट्रोनिक में नेगेटिव चाहर्ट देख लिया आपने तो अपना कॉन्स ऑप्शन करेक्ट हो गया है यहां पर फॉर्थ ऑप्शन है अब देखने क्योंस नमबर फॉर अमाउंट फॉलोविंग दा एलिमेंट हैविंग हाइएस्ट आइनाजिशन एन्थेल्पी एज वेल एज पोजिटिव एलक्ट्रोन गैन एन्थेल्पी की इन में से कॉन सा एटम हाइएस्ट गैस्टोनिक कॉन्फिगिरेशन यह फिर फुल फिल्छिड इलक्ट्रोनिक कॉनפीड्रेशन Rachas के एक कैस राइन होगी हां वी ज्यांति हैए पर तो यहां पर एक ही दिख रहा है सब को दूर से कि यह क्या होगा इनाट गैस इनाट गैस के लिए या होता है maximum होगी क्योंकि इनाट गैस ना तो इलक्ट्रोन लेना चाहेगा और ना ही इलक्ट्रोन देना चाहेगा इन डायरेक्टली यही बात ही पूछ रहा है अब देखरें क्यूशन नंबर फाइफ एडिशन ओफ एन इलक्ट्रोन इन्यूट्रल गैसेज एटम अलाइड्स लीड टू यान कि कोई भी एक न्यूट्रल एटम है अई एक्स माल लेते हैं यह नीूट्रल एटम कोई एक्स है उसमें एक कोई भी इलक्ट्रोन एड़् करेंगे तो क्या होगा अणाइड मेंद में चैंज होगा यह बात तो यह सही हो गया है कि फोर्मेसिशन और ऑफ एन्यूप एन्यूप लेगा तो अब लिब्रेशन ओफ energy की energy क्या होगा vibration यान की energy release करेगा वो लेकिन हमेशा थोड़ी होता है हर cases में ये थोड़ी कह सकते है पन की energy वो release करेगा कैसे जैसे अभी देखा था inert gas के case में या फिर half field और full field के case में क्या होता है electronic configuration में stability ज़्यादा होती है तो वो ना तो electron देना चाहेगा और ना electron लेना चाहेगा तो energy release करने का तो कोई स्वाल ही नहीं होता है क्योंकि उसे energy बाहर से देनी होगी तो ये हमेशा के लिए हमेशा कहने पर गल्द हो गया normally ठीक था है decrease in proton and electron ratio तो यान कि proton और electron ratio क्या होगा decrease ये बात भी सही होगा कैसे कि number of proton कितना होता है जैड कि यहाँ पर पहले तो इसके पास जैड तो अभी भी जैड है ये प्रोटोन का तो कोई exchange नहीं हो रहा पहले भी जैड थे और अभी भी जैड है और पहले इसके पास electron e थे मान रहा है पर लेकिन बाद में जब ये electron इसने ले लिया तो जैड तो सेम ही रहना है और बाद में e प्लस 1 तो यान कि ये क्या हो रहा है ratio क्या होगा decrease हो रहा है क्योंकि ज़्यादा से डिवाइड करेंगे तो कम आता है तो ये बात भी इसने सही कहा दी तो को उनसा option correct होगा है अपने पास में first or three तो third option correct होगा है अब देखने क्यूशन नमबर six predict correct statement कि अपने को correct statement का है पर चुनाव करना है कि electron affinity e a positive is greater than zero greater than zero का मदलब positive हो impulse that electron attachment is जो थर्मी सही बात होगी जैसे यहाँ पर कोई item है यह उसका nucleus माल लिया यह उसका last वाला cell हो गया अब electron affinity positive का मतलब वो electron को add करना चाहरा है यानि को उसके पास electron की कमी है पहले से या फिर वो अपनी stability बढ़ाने के लिए electron को क्या करना चाहता है खुद ही add करना चाहता है और electron को add करेगा तो क्या होगा bond formation होगा bond formation होता है कैसा exothermic process होता है क्योंकि energy क्या होती है release होती है तो यह बात सही होगी यह वैसे भी समझ सकते हैं कि electron affinity होती है EA और electron gain enthalpy होती है कि electron जोडने पर कितनी enthalpy release करता है उन दोनों में relation कैसा होता है negative होगा कि जब उसके electron affinity positive यानि कि जब उसकी इच्छा होगी electron add करने की है तो वो energy जल्दे release करतेगा यान कि energy का loss होता है लेकिन जब उसकी इच्छा है नहीं होगी energy electron affinity यानि कि वो electron को add ही नहीं करना चाहरा तो वो अपने को बार से energy देनी होगी तो वो positive हो जाती है यानि कि इन दोनों के sign क्या होते है अब positive लेकिन value same होती है बस तो first one option क्या हो गया correct हो गया है यहाँ पर second electron gain enthalpy of O minus ion is negative O minus ion की electron gain enthalpy अब देखो O minus इसने एक electron तो पहले से add कर लिया अब और electron लेगा तो repulsion होगा क्योंकि इसके capacity electricity से ज्यादे electron ले रहा है तो negative क्यों अपने को बाहर से देना होगा क्योंकि अपन यहाँ पर इसकी इच्छाएगे बगार काम कर रहे है तो यान कि energy बाहर से देनी होगी अपने को तो यहाँ पर वो minus की positive होनी चाहिए negative नहीं गलत हो गई the electron gain enthalpy of species x is the negative of the ionization enthalpy of its negative ion यान कि electron gain enthalpy x मैं समझाता हूँ क्या कह रहा है यह ऐसे कहना चाहरा है कि electron gain enthalpy of species x कि species की electron gain enthalpy जो कि x दे रखा है element का name वो negative और ionization enthalpy की value उसी negative से compare करने पर दोनों same होती है या ऐसे माज़ा में देखते है यान कि सबसे पहले कह रहा है कि electron gain enthalpy यान कि x है इसने एक electron लिया और x माइनस में चला गया ऐसा ही हो गया electron gain enthalpy electron जोडने के लिए अब इसे energy कितनी होगी energy release करेगा कितनी e energy release कर रहा है और वो कैसे exothermik process होगा energy इसने release की e अब उसके बाद में x माइनस से एक electron को निकालने के लिए कितनी energy requirement होगी electron निकाल रहा है यान कि bond को तोडना होगा bond तोडने के लिए अपने को endothermik process करना होगा अब endothermik process और यह exothermik process यह पिस क्यों शिंबल अलाग है जबकि energy तो same होगी ना क्योंकि कोई जितनी energy ले सकता है उतनी energy तो देगा यान कि एक electron से bond बनाने में मालो यह energy ले रहाता है तो उसी electron का bond तोडने में भी यह energy लेगा क्योंकि यह बात सही होगी तो इसमें कुन सा option आपने पास में first or three fourth option correct होगया अब देने question number seven in which of the following pairs the ionization energy of the first species is less than that of the second की इन में से first की compare में second की ionization enthalpy ज्यादा होगी किस में match कर रहा है यह condition सबसे पहले देख रहे है O plus निकाल लिया तब ही तो यह O plus में change हुआ अब इससे एक electron और निकालना अपने को ionization enthalpy तो यह कहती है ना last cell से एक electron निकालने के लिए यानि कि O plus से एक electron और निकालना अपने को तो यह क्या हो जाएगा O plus two में change हो जाएगा अब देख रहे हैं यहाँ इस इस खुद से सोच रहे हैं कि इस यहाँ पर electron निकालना आसान होगा यहाँ पर electron निकालना आसान होगा अब यहाँ पर तो एक electron चलो दे दिया इसने अब एक electron तो इसने पहले दे दिया और एक electron हो रहा गे मांगने तो यह कैसे दे सकता है तो इसके पास और भी कम होंगे एलक्ट्रोन तो O+, यान कि अपने को बहुत ज़्यादा effort लगाने होगे इससे एलक्ट्रोन निकालने के लिए यान कि energy ज्यादा requirement होगी, energy ज्यादा होगी, तो उस क्या बोलता है उस energy को ionization enthalpy ज्यादा होगी यान कि O+, कि I, N, L, P, O के compare में ज्यादा होगी, जो कि दिख रहा है हाँ में अब sulfur and potassium देख लेदे, सबसे पहले sulfur आता है, 16 number में इसका electronic configuration क्या होगा, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 और 3p4, यह इसका electronic configuration होगा अब phosphorus का देख लेदे, phosphorus कितना है तो 15 तो यान कि यहां तक ठीक रहेगा और बस 3p में 3 हो जाएगा, 15 होगे, अब ज्यादा किसका होगा, अब हम देख रहे हैं यहाँ यहाँ पर half field होगा और full field की stability ज्यादा होती है, तो half field क्या होगा, पी में 3 electron है यहाँ और यहाँ पी में यहाँ पी वाला, P की ज्यादा होगी अपने पास में, अब देख रहे है, nitrogen और phosphorus में, अब यहाँ नाइट्रोजन का electronic configuration लिख लेते हैं, 1s2, 2s2, 2p3, अब को होगी यहाँ पर phosphorus और nitrogen दोनों को देखना है, अब दोनों में क्या रहा है, P3, यान कि दोनों में क्या है, half field, तो क्या लगाएंगे यहाँ पर? देखेंगे कि electron nucleus के जितना जादा नजदीक होगा, उस पर उतना जदा attractive force लग रहा होगा, तो यहाँ यहाँ पर 2s में, यह, sorry, 2p में जदा नजदीक होगा, 3p में जादा नजदीक होगा, simple सी बात है, 2p में जदा नजदीक होगा, क्योंक होगा attractive force ज्यादर लगना हो तो stability ज्यादा होगी और electron निकालना उतना ही मुश्किल होगा जारी कि nitrogen की stability ज्यादा होगी तो आइन इस एंड लपी भी ज्यादा होगी बी प्लस और बी में वह वाला कंडिशन होगी कि एक electron और निकालना चाहरे है एक तो पहले निकाल जोगे तो यह बी प्लस की ज्यादा होगी तो यहाँ पे कौन्स ऑप्शन करेक्ट होगे अपने पास में second option question number eight the number of element that can be accommodated in the present set up the long from the periodic table की periodic table में कितने number of element आ सकते है maximum अब तक की आई होगी तो हम जाते है periodic table में क्या होता है साथ तो क्या हो रहे है period और 18 क्या होता है group और इन में maximum numbers और फिलेक्ट्रोन की items कितने आ रहे है 11 18 कितने आते है periodic table में तो second option correct हो गया अब जैते हैं कि इसन number nine which of the following statement is false कि इन में से कौन से statement incorrect यानि कि false है तो no inert gas present in seventh period कि seventh period में कोई inert gas नहीं होती है सही बात है क्योंकि first period से start होती है और sixth period पे आगे खतम हो जाती है first second third four fifth sixth seventh में जाइन हो पाती है अभी तक तो यह सही हो गया false नहीं होगा third period contains 18 elements third period में 18 elements आते हैं कासे है देखते हैं first वाले में two eight eight और 32 जानिकि यह first वाले में यह second में यह third में third में कितने आ रहे है आठ, 8, 80 elements आ रहे है किसमे period की बात हो रही है गुरूप की नहीं कि third period में कितने आ रहे है eight elements तो कौन सा हो गए यहापर ही गलत बात हो गए नहीं 18 बता रहा है यहापर option three देखते है third group of the periodic table accommodated maximum number of element अब यहाँ पर group की बात हो रही है period की नहीं कहीं देखेंगे अब पीरियड की बात यान कि गलत 32 आ रहे हैं यहाँ पर पीरियड में तो sixth period में लेकिन यह period है group नहीं थर्ड पीरियड और पीरियोडिक टेबल accommodated maximum number of element सही हो गया कैसे क्योंकि यहाँ पर थर्ड पीरियड में थर्ड ग्रूप में यहाँ आ जाते हैं लेंथ नौइड और एक्टेनौइड एलिमेंट भी थर्डी ग्रूप में आते हो तो यहाँ पर सही बात होगी इन पी ब्लोक, metals, non metals and metalloids आरप जाते हैं कि पी ब्लोक में दातू, एदातू और उपदातू तीनों पाए जाते हैं जो कि आवद साणने का एक मात्र ब्लोक हो गया जिसमें तीनों चीजें पाए जाते हैं metal, non metal और metalloids तो सही बात हो गया यहाँ पर तो कौन सा option correct हो गया है चुनाओ करना अपने को, तो सबसे पहले आइनाइजसे न एंधल पर गया होती है, indirectly proportional होती है कि इसके size की, कि जिसका जितना ज्यादा size होगा उसमें से electron निकालना उतना ही आसान होगा, या फिर जिसका जितना छोटा size होगा उसमें से electron निकालना उतना ही मुश्किल काम होग क्योंकि वो electron attractive और ज्यादा लग रहा होगा, तो effort भी ज्यादा लगाने होगे, तो सबसे पहले क्या करें, यहां पर सबसे size देख लेते हैं, इन सब में, beryllium boron, carbon nitrogen और oxygen में सबसे ज्यादा size किसका, सबसे कम size किसका होगा है यहां पर, nitrogen 15 group में आ रहा है और oxygen 16 group में आ रहा है यानि कि इन दोनों का size क्या हो रहा है, oxygen का size सबसे कम आ रहा है, क्योंकि left to right जाने पर, क्या हो रहा है, size decrease करता है, तो यहां पर oxygen का होना चाहिए, लेकिन क्या होगा, यहां पर एक वो भी funda होता है, electronic configuration वाला, वो भी देखना होगा, यहां पर, यहां पर क्या होता है, 2P3 औ और यहां P4, क्या हो गया, half field हो गया, electronic configuration और half field के लिए क्या हो गया, इसकी stability ज्यादा, तो electron निकालना मुस्किल गाम हो गया, तो यहां पर क्या हो गया, N की nitrogen की ज्यादा हो गई किस से, oxygen से, क्या ज्यादा हो गई, ionization enthalpy, nitrogen की oxygen की compare में ज्यादा हो गई, अब फिर बात करते हैं इन दोनों से छोटा size किसका होता है, boron का, boron कितने में आ रहा है, 13 में, और carbon कितने में आ रहा है, 14 में, अब इन में देखे तो छोटा size किसका हो गया, carbon का, तो फिर उसके बाद में, nitrogen oxygen, oxygen, और उसके बाद में carbon का आ गया, सही बात हो गई यहां तक, फिर उसके बाद है कि bery एलियम और बोरोन में क्योंकि बोरोन का कम साइज होगा क्योंकि लेफ्ट टू राइट जाने पर क्या हो रहा साइज डिक्रीज कर रहा है लेकिन यहां पर क्या हो गया यह क्या होता है वन एस टू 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 पी वन अब यह पर 2S2 क्या हो गया फुलफिल्ड और फुलफिल्ड है और यह काल अनी नौर्मल फिल्ड के छेंडे में ज़्यादा होती है यहाँ पर साइस तो गमा है लेकिन यह परी स्टेबिलेटी भी तो ज़्यादा या क्योंकि यह कौन सा option यहां पर match कर रहा है fourth option correct होई अपना